Hello students, welcome to ATP star Kota. कैसे हो बच्चों? I hope आपकी जेई की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में आपको मैथ्स के उन टॉपिक्स के बारे में बताने वाला हूं जिनको छोड़ के जाना आप अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर मान लो कि आपकी अभी तक मैथ्स की तैयारी इतनी अच्छी नहीं है, तो भी बच्चों अगर आप इन सारे टॉपिक्स को इस बचे हुए टाइम में कर लेते हो तो आप एक बहुत अच्छा स्कोर जो मैथ्स में अचीव कर सकते हो। और अगर आपकी तैयारी डिसेंट है, अच्छे लेवल की है, तो भी बच्चों आपको इन टॉपिक्स पे ज्यादा फोकस जो है वो करके जाना है, ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बच्चों आपको करके जाना है। तो इन सारे टॉपिक्स को बच्चों एंड तक जरूर देखना, सारे टॉपिक्स मैं आपको इसमें कवर करने वाला हूं, तो काफी हेल्प बच्चों आपको यहां से मिल जाएगी। और इसको बच्चों इन सारे टॉपिक्स को कवर करने के लिए, क्योंकि लास्ट टाइम इतना कम टाइम है कि रेलेवेंट प्रॉब्लम्स मिल पाना बड़ा डिफिकल्ट होता है, रेलेवेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर पाना मुश्किल होता है, तो बच्चों आप उसके लिए फाइनल स्टेप बैच जो आपके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसको आप जल्द से जल्द ज्वाइन कर सकते हो। इसको ज्वाइन करने के लिए मैंने बच्चों डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म गिवन है, उसको आप जल्द से जल्द फिल कर दीजिए ताकि एक स्पेशल कोड आपको मिल सके और आप इस पेड बैच को बच्चों फ्री ऑफ कॉस्ट जो वो अवेल कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बच्चों एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि कैलकुलस होता है, अगर उसकी हम बात करें तो लिमिट्स उसमें सबसे पहला चैप्टर है। तो लिमिट्स चैप्टर में बच्चों ये तीन चीजें मैंने यहाँ पे लिखी है। One raise to power infinite form के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको कैसे सोल्व करते हैं, जीरो बाई जीरो जिसमें हम लोपिटल रूल का यूज करते हैं, और इसके अलावा जो बेसिक एक्सपेंशन होते हैं जैसे sine theta, cos theta, tan theta, e raise to power x and l n of one plus x, इस एक्सपेंशन को बच्चों आपको हमेशा याद रखना है। उसके बाद में बेटा कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी की बात करें तो पीस वाइज डिफाइंड फंक्शन जो इसमें पूछे जाते हैं, जैसे एक इंटरवल आपको दे दिया ए टू बी, दूसरा दे दिया बी टू सी, तीसरा दे दिया सी टू डी, और बोला जाता है कि ये फंक्शन जो वो कॉन्टिन्यूअस है या फिर डिफरेंशिएबल है। तो बच्चों जो जिनके एंड पॉइंट्स है वहां पे आपको कॉन्टिन्यूटी जो वो चेक करनी होती है। इसके अलावा डिफरेंशिएबिलिटी में जो बच्चों क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या जो कॉन्टिन्यूटी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसमें ये क्वेश्चंस बड़े फेमस रहते हैं। कॉन्टिन्यूटी में जैसे फ्रैक्शनल पार्ट और ग्रेटेस्ट इंटीजर का यूज करके क्वेश्चंस पूछता है, तो जहां जहां पे भी बच्चों ये जैसे ग्रेटेस्ट इंटीजर की बात करें तो ये फंक्शन जहां पे भी इसकी इंटीग्रल वैल्यू को लेगा वहां पे फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस होता है। ग्रेट सॉरी मॉड्यूलस में भी हम ऐसे ही बात करें, डिफरेंशिएबिलिटी से रिलेटेड सवाल जो पूछे जाते हैं, यानी जहां पे शार्प कॉर्नर इस टाइप के बनते हैं मॉड्यूलस में, वहां पे फंक्शन जो नॉन डिफरेंशिएबल होता है। उसके अलावा डेफिनेट इंटीग्रेशन की बात करें तो डेफिनेट इंटीग्रेशन से बच्चों क्वेश्चन जो वो इन्हीं दो से ज्यादातर मैक्सिमम आपके मान सकते हो 90% क्वेश्चन जो वो प्रीवियस ईयर्स में भी इन्हीं दो पार्ट से पूछे गए हैं। किंग क्वीन रूल पे बच्चों आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। इसके अलावा जो यहाँ पे आपके पास में पीरियोडिक फंक्शंस होते हैं उनसे रिलेटेड सवाल आता है, और जो ग्रेटेस्ट इंटीजर, मॉड्यूलस और फ्रैक्शनल पार्ट को कैसे ओपन करके हम उनको इंटीग्रेट करते हैं उनके बारे में यहां से पूछा जाता है। अगली अगर बात करें तो बच्चों एरिया अंडर कर्व एक इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है, एक सवाल इससे फिक्स है ही है। अब इसके अंदर ऐसा कुछ स्पेशल पार्ट नहीं होता है क्योंकि इंटीग्रेशन अगर आपको अच्छे से आता है तो आप इस क्वेश्चन को इजीली कर पाओगे।
अगेन डिफरेंशियल इक्वेशन देखने में वैसे काफी बड़ा सा चैप्टर होता है, बट अगेन बच्चों अगर यहाँ पे आप इन दो वैरायटी के क्वेश्चंस को सोल्व करने की प्रैक्टिस करते हो तो आपका काम जो वो हो जाएगा। उसके बाद में एओडी अगेन एक काफी इंपॉर्टेंट और बड़ा चैप्टर होता है, जिससे कई बार दो से तीन क्वेश्चन जो वो भी पूछ लिए जाते हैं, बट जनरली इसमें बच्चों को काफी दिक्कत आती है। तो बेटा कोई बात नहीं, आप इन दो पार्ट को अच्छे से कर लीजिए। एक फंक्शन का बिहेवियर चेक करना, सवाल डायरेक्टली पूछा जाता है कि यह फंक्शन किस इंटरवल में इंक्रीजिंग है, किस इंटरवल में डिक्रीजिंग है, तो वो क्वेश्चंस आपको आने चाहिए। और दूसरा, किसी भी कर्व पे किसी गिवन पॉइंट पे टेंजेंट या नॉर्मल की इक्वेशन बच्चों कैसे लिखते हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस की आप जो यहां से प्रैक्टिस कर लेना। तो कैलकुलस में इतना पार्ट है बच्चों। Again MOD, indefinite integration function, ये मैं नहीं ले रहा हूं क्योंकि इसमें बच्चों किसी भी टाइप का क्वेश्चन जो वो पूछ लिया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं बच्चों एल्जेब्रा की। एल्जेब्रा में अगर सबसे पहले हम बात करें क्वाड्रेटिक एंड कॉम्प्लेक्स की, तो क्वाड्रेटिक में बच्चों जो इंपॉर्टेंट पार्ट है that is Newton's formula, यानी अल्फा की पावर एन प्लस में बीटा की पावर एन वाले क्वेश्चंस। कॉम्प्लेक्स की अगर बात करें तो बच्चों काफी बार तो शिफ्ट में डायरेक्टली सवाल पूछा जाता है, रियल और इमेजनरी पार्ट जो है उनको वो कंपेयर करवा रहा होता है, तो उस टाइप के क्वेश्चंस आप कर लीजिए। और दूसरा क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, यानी ओमेगा के बारे में आपको सारी नॉलेज जो वो अच्छी होनी चाहिए, यानी one plus omega plus omega square zero होता है, ओमेगा क्यूब वन होता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं। सीक्वेंस एंड सीरीज, वैसे तो ये पूरा चैप्टर ही बच्चों इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे एक या दो सवाल पक्के आते हैं, बट अगर इसमें भी मोस्ट इंपॉर्टेंट की अगर हम बात करें तो एजीपी वाली सीरीज जो है उसके क्वेश्चन आप देख के जा सकते हो। बाइनोमियल थ्योरम बच्चों एक छोटा सा चैप्टर होता है, क्वेश्चन 100% आता ही आता है, तो आप अगर इसकी जनरल टर्म लिखनी आती है तो बच्चों आप मान के चलिए कि किसी भी टाइप का क्वेश्चन आप कर सकते हो। तो उसमें कई बार तो आपको x की पावर का कोएफिशिएंट पूछ लेता है, तो उसमें भी इसी जनरल टर्म का यूज है। कई बार उसमें आपको रैशनल और इरेशनल टर्म्स के बारे में पूछता है, तो उसमें भी जनरल टर्म का यूज है। यानी कि अगर ये एक टर्म अगर आपको अच्छे से निकालनी आ गई तो बच्चों आप इसके क्वेश्चन जो उनको सोल्व कर सकते हो। चलिए अगर अगली बात करें मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट की, तो मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट में भी दो पार्ट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है बच्चों system of linear equation and properties of adjoint, तो आप इनको अच्छे से करके जाइए। तो सेकंड बच्चों एल्जेब्रा वाला पार्ट हो गया। थर्ड पार्ट आता है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में बच्चों स्ट्रेट लाइन अगेन एक काफी बड़ा चैप्टर होता है। स्ट्रेट लाइन वैसे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप स्ट्रेट लाइन जो उसको तो पूरा ही कवर कीजिए, क्योंकि उसी से रिलेटेड क्वेश्चन जो बच्चों फिर आप सर्कल, पैराबोला, एलिप्स यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। बट अगेन अगर इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट पूछा जाए तो लाइन की इक्वेशन लिखनी आनी चाहिए, और उसके अलावा जो ट्रायंगल के सेंटर्स हैं, centroid, circum centre, in centre, ortho centre, इनकी इंफॉर्मेशन आपको पूरी होनी चाहिए। सर्कल की अगर बात करें तो बच्चों एनालिसिस ऑफ टू सर्कल्स, यानी कि कब सर्कल बाहर लाई करेंगे, कब एक्सटर्नल टच करेंगे, कब इंटरनल टच करेंगे, कब इंटरसेक्ट करेंगे।
उनकी कंडीशंस आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा फैमिली ऑफ सर्कल्स, और फैमिली ऑफ सर्कल्स में भी बच्चों ये वाला पार्ट जो वो इससे तो एनटीए को ऐसा लग रहा है कि प्यार सा हो गया, बहुत सारे क्वेश्चंस बच्चों पूछे गए हैं पिछले साल अलग अलग शिफ्ट में, जिसमें इस चीज का यूज आता है कि अगर एक गिवन लाइन है उस पर एक गिवन पॉइंट है तो उस पॉइंट को टच करने वाले सर्कल्स की जो इक्वेशन है वो बच्चों s plus में lambda L equals to zero होता है, जहां पे s जो वो पॉइंट सर्कल है और L जो वो गिवन लाइन की इक्वेशन है। अगला आता है कॉनिक सेक्शन। बच्चों कॉनिक सेक्शन जो वो काफी बच्चों को टफ लगता है और वो पूरा का पूरा छोड़ के चले जाते हैं, बट यार अगेन मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप पूरा चैप्टर मत छोड़ के जाइए, पूरा पोर्शन मत छोड़ के जाइए, आपको उनकी बेसिक टर्मिनोलॉजी जो है पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला की पता होनी चाहिए, यानी कि सेंट्रिसिटी कैसे निकालते हैं, फोकाई क्या होती है, लेटस रेक्टम क्या होता है, तो बेसिक टर्मिनोलॉजी देख लीजिए। और टेंजेंट की जो कंडीशन होती है, जैसे मैं आपको रिवाइज करवा देता हूं, पैराबोला जो है उसके केस में आ, क्या होता है आपके पास में m x plus a by m, यानी c की value a by m, ellipse के लिए c square equals to a square m square plus b square, hyperbola के लिए a square m square minus में बी स्क्वायर। तो अगर ये कंडीशंस भी बच्चों अगर आप याद रख के जाते हो, अगर इन पे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हो तो आपका काम जो हो जाएगा। उसके अलावा बेटा एक मैंने वेक्टर थ्री डी लिखा हुआ है, तो अगेन वेक्टर थ्री डी में भी इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं, बट अगेन मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट पार्ट इसके क्यों नहीं लिखे हैं, क्योंकि बच्चों ये दो ऐसे चैप्टर्स हैं जिनमें वो इंपॉर्टेंट पार्ट करने के लिए भी आपको पूरा का पूरा चैप्टर जो आना चाहिए। यानी वेक्टर में अगर मान लो कि मैं यहाँ पे लिख देता ट्रिपल प्रोडक्ट, तो ट्रिपल जो क्रॉस प्रोडक्ट है वो इंपॉर्टेंट होता है, बट उसको करने के लिए भी आपको क्रॉस प्रोडक्ट अच्छे से आना चाहिए, डॉट प्रोडक्ट अच्छे से आना चाहिए, यानी कि पूरा पूरा चैप्टर ही इंपॉर्टेंट रहता है। एंड अगेन बच्चों मैं इसको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप यार वेक्टर थ्री डी जो उनको पूरे चैप्टर्स को अच्छे से करके जाइए। दो से तीन सवाल बच्चों यहां से आपको जो वो देखने को मिलते हैं। और उसके बाद में लास्ट में JEE main स्पेसिफिक टॉपिक्स है, आ, ये तो अगेन होते ही एक एक दो दो घंटे के चैप्टर्स है पूरे, तो इनमें कुछ टॉपिक नहीं होता है, तो इन चैप्टर्स को आप करके जाइए। मान के चलिए कि बच्चों एटलीस्ट थ्री क्वेश्चन जो वो आपके यहाँ से आने वाले, यानी ट्वेल्व मार्क्स जो वो इन्हीं चार चैप्टर को आप कवर करके अपने सिक्योर कर सकते हो। क्लियर गाइस? तो I hope कि मैंने आपको सारी चैप्टर्स की इंफॉर्मेशन दे दी है, तो यार बढ़िया से लग जाइए। अगर अभी तक तैयारी नहीं है तो भी निराश मत होइए, हताश मत होइए, अभी भी तुम्हारे पास में टाइम है, तुम बहुत अच्छा जो बच्चों कर सकते हो। तो इन सारे टॉपिक्स को यार अच्छे से कर लेना, और आपकी हेल्प के लिए हमने बिल्कुल एक जो पेज पेड कोर्स है उसको फ्री ऑफ कॉस्ट कर रखा है, तो डिस्क्रिप्शन में गिवन फॉर्म को बच्चों फिल कर दीजिए, स्पेशल कोड आपको मिलेगा जिसके थ्रू आप इस बैच को फ्री ऑफ कॉस्ट जो वो अवेल कर पाओगे। Okay guys, best of luck.